Hello Everyone, Welcome to Self-Care Knowledge आज मैं फेज से आपके सामने होम अशेंशिल प्रोड़क का रिव्यू करने वाली हूँ ये पॉली कैप ट्यूब लाइट है चलिए मैं आपको ट्यूब लाइट का बाहर से पहले ओवर रिव्यू कर देती हूँ ये पॉली कैप की ट्यूब लाइट वाइफाई से चलने वाली है यानि फोन से ओपरेट होने वाली ट्यूब लाइट आप जानना चाहते हैं कि ये ट्यूब लाइट फोन से कैसे ओपरेट होती है इसके लिए आपको वीडियो एंड तक वाच करना होगा तो चलिए देखते हैं Tube Light के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है तो इस Box के अंदर हमें Tube Light के साथ-साथ इसे इंस्टॉल करने के लिए Screw मिल जाते हैं जिसकी Help से Easily हम Tube Light को Room में लगा सकते हैं Tube Light 20W का है को इसमें दो Color मिल जाते हैं Yellow और White मैंने अपने फोन में Home App पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है अब मैंने Open कर लिया है और आप देख सकते हैं कैसे Tube Light को अरजस्ट करना है White, Yellow और Brightness नीचे से कम जादा कर सकते हैं अप के Help से हमारी Tube Light अच्छे से ऑपरेट हो जाती है तो आप देख सकते हैं कैसे Tube Light की Light कम जादा और Yellow वाइट में कर सकते हैं इस एप में एक ऐसी सेटिंग है जो मुझे बहुत अच्छी लगी है वो है कि आप इस Tube Light को आप जिस भी Time Off करना चाहते हैं आप उसे सेट करके Off कर सकते हैं जितने घंटे तक चलानी है जितने बजे तक चलानी है आप इस एप के According अरजस्ट करके उसे Off कर सकते हैं ये एप आपकी Light Off करने की Tension को भी Solve करता है आपने जितना Time Select किया है उसके According ये Tube Light अपने आप Off हो जाता है तो चलिए अब मैं आपको फोन में Home App इस्टॉल करके दिखाती हूँ इसके लिए आपको फोन में Play Store ओपन करना है और Home App लिखना है इसका आइकन ब्लेक कलर में है और इसमें वाइट कलर से लिखा हूआ है Home उसे आपको इस्टॉल कर लेना है एप कम्प्लीट डाउनलोड करने के बाद आपको आपको ओपन करना होगा जैसे कि आपको फोन की स्क्रेन में दिख रहा है एप को ओपन करने के बाद आपको ट्यूगलाइट सेलेक्ट करना है इसके बाद एगरी पे क्लिक करना है फिर साइन अप करना है So sign up करने के लिए आपको register करना होगा पहले country select करना है फिर आपको mail ID डालनी होगी उस पे आपको verification code आएगा verification code डालने के बाद आपका ये home app register हो जाएगा verification code डालने के बाद आपकी app verify हो जाएगी इसके बाद आपको password set करना है जैसे कि आप screen पे देख सकते हैं को six digit का password set करना होगा जैसे कि मैंने यहाँ set किया है आप इसी तरह से अपना कोई password set कर सकते हैं password set करने के बाद आपका home map ready है आपके device से connect होने के लिए अगर आप चानना चाहते हैं कि home map tube light से कैसे connect होगा तो please इसके लिए comment करें next video मैं इस topic पर separate video upload करूँगी इस video को मैंने polycap के tube light का honest review करने के लिए बनाया है तो personally यह product मुझे अच्छा लगा है आप भी इसे purchase कर सकते हैं यह tube light 20 watt का है अगर आपको honest product का review देखना अच्छा लगता है तो please channel को subscribe कीजिए कीजिए थेंक यू कीजिए थेंक यू